सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ग्यान बर्धक बीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके ब्रिश भरासी वालों का आजी का रासी फल यानी की बारह जून दो हजार बीस का रासी फल तो नमसकार मित्रों आईए आज के बीडियो की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ बारह जून दो हजार बीस के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है सप्त में नक्षत्र है सत भिसा पक्ष है क्रिस्न पक्ष और दिन है सुक्र बार आज के दिन सुर्य उदय है पंच बज के बाइस मिनट में और सुर्यास्त है साथ बज के उनीस मिनट में रितू है ग्रिस्म और आज का दिन काल है तेरह घंटे चपन मिनट बाबन सेकेंड का महिना है आसाड है और आज के दिन सुब समय सुरू होता है ग्यारह बज के बाबन मिनट एम से बारह बज के पचास मिनट पी एम तक और अशुभकाल सुरू होता है आठ बज के नौ मिनट एम से नौ बज के पांच मिनट एम तक और दुबारा है बारह बज के पचपन मिनट पी एम से एक बज के चौबालीस मिनट पी एम तक और राहुकाल सुरू होता है दस बज के 36 मिनट एम से बारह बज के 21 मिनट पी एम तक और दिसासूल है पस्चिम दिसा की ओर तो मित्रों यही था आज का पंचांग बीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ कि आज के दिन आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है मित्रों स्वास्त के दृष्टी कोन से आपका समय सही रहेगा आज के दिन आपके बोडी में उरजा का अस्तर काफी जयादा उचा रहेगा और इस वजह से आपके स्वास्त में कहीं कोई समस्या नहीं आने वाली है आज के दिन अपने खाली समय का आनंद आप ले सकेंगे इसके बाद है आपका धन संपत्ती तो पैसों के दृष्टी कों से आपका समय सामाने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अगर आप कहीं भी धन संपत्ती का निवेस करना चाहते हैं तो निवेस करने में आप लापड़वाही बिलकुल भी न करें क्योंकि आपके एक लापड़वाही के वजह से आपका पैसा डूब जाएगा और इस वजह से आपको समस्याओं का सामना करना पर सकता है इसके बाद है आपका पाड़िवाडिक जीवन तो पाड़िवाडिक जीवन के दृष्टिकों से आपका शमय बहुत जयादा खराब रहेगा आज के दिन अपने घर पड़िवार में किसी विक्ती से अगर आप कोई शहायता मांगते हो तो आपके घर के जयादा दर लोग आपकी शहायता नहीं करेंगे और इस वजह से घर का माहौल खराब हो जाएगा और घर पड़िवार के लोगों के शाथ आपका संबंध भी थोड़ा बहुत खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका प्ड़ेम शंबंध है तो प्ड़ेम शंबंध के दृष्टी कों से आपका शमय बहुत ही जयादा बहुतर और मजबूत रहने वाला है आज के दिन अपने प्ड़ेमी या अपनी प्ड़ेमिका के भावना को आप समझें उनके भावना की आप कद्र क जाएगा इसके बाद है आपका कामकाज मित्रों कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन अगर आपके कामकाज में आपके काड़े छित्र में किसी विक्ती के साथ आपका नोक जोग हो जाए तो इस नोक जोग को आप बैठ कर आपका कामकाज खराब हो जाएगा आज के दिन आपके लिए भाग्य साली यंक है पांच यनि की फाइब और सुभ रंग है आपके लिए नारंगी और सुन हरा दोस्तों आज के दिन अपने समय को बेहतर और शांदार करने के लिए आप सुर्ज उदै के वक्त प्रानायाम क इससे आपका समय सांदार हो जाएगा और कहीं कोई समस्या नहीं होगी तो मित्रों इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह से एर कर दें ताकि बांकी लोग भी इसका फाइदा उठा सके धन्यवाद